हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं kdsir और आप सभी का physics ki watt यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। यहां पर हम और आप मिलकर लगाते हैं physics के टॉपिक्स की वाट। आइए अब बात करते हैं आज के टॉपिक की, जो है significant figures. Significant figures को आपने chemistry या physics दोनों ही क्लासेस में पढ़ा है। एक तो क्लास में पढ़ाया हुआ तरीका बहुत लेंदी होता है और दूसरा कंफ्यूजिंग भी होता है। बार बार पढ़ने पर भी कुछ ना कुछ गलती हो ही जाती है। इसलिए मैं आज लेकर आया हूं एक ओरिजिनल cheat code, या आप कह सकते हैं मैथमेटिकल फॉर्मूला, जिससे आप 200% एक्यूरेसी से सिर्फ 2 से 3 मिनट में ही ये कॉन्सेप्ट लाइफ टाइम के लिए याद रख सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं गारंटी लेता हूं कि ये वीडियो आपको 100% नहीं बल्कि 200%, 300% पसंद आएगा। और जब ये वीडियो पसंद आएगा तो आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, सब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक बटन को जरूर दबाइएगा। और अगर नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक बटन भी जरूर दबाइएगा और अपने दोस्तों से भी डिसलाइक बटन दबाने के लिए कहिएगा। अब आते हैं टॉपिक पर। मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा एक ऐसा क्वेश्चन जो ना तो आपको सिर्फ एनसीईआरटी की बुक में मिलेगा, ना ही आपको किसी रेफरेंस बुक में मिलेगा। और वो क्वेश्चन 99% बच्चे गलत ही करते हैं। आइए देखते हैं क्या है ये क्वेश्चन। जी हाँ, ये क्वेश्चन आपके सामने है। तो इस क्वेश्चन का भी हम जवाब देंगे इसी वीडियो में, इसलिए वीडियो को पूरा देखें, आखिर तक देखें। इस क्वेश्चन में कितने significant figures हैं इनका पता लगाएंगे। और अब देखते हैं क्या है हमारा significant figures का cheat code। जी हाँ, SF equal to NZ plus DTZ plus IBZ। ये एक मैथमेटिकल फॉर्मूला है। इसमें NZ, DTZ, IBZ की क्या फुल फॉर्म है ये हम आगे देखेंगे। पर उससे पहले physics का ये topic rules for arithmetic operations with significant figures, जिसमें आप सभी बहुत ही कंफ्यूज होते हैं, उसके भी cheat code हमने बनाए हैं और आपके साथ शेयर करेंगे। कैसे यूज करना है इन चीट कोड्स को, उसके लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर ऊपर आई बटन पर क्लिक कर कर भी आप उस वीडियो तक पहुंच सकते हैं। तो आइए देखते हैं क्या है इन शॉर्ट फॉर्म्स की फुल फॉर्म। SF का मतलब होता है significant figures, जो कि हमें क्वेश्चन में निकालने हैं, यानी कितने डिजिट्स, कितने फिगर्स सिग्निफिकेंट हैं।
NZ का मतलब है नॉन जीरो डिजिट्स और हमें ये काउंट करने हैं नॉन जीरो डिजिट। उसके बाद आता है आपका डी टी जेड। डी का मतलब डेसिमल, टी का मतलब ट्रेलिंग और जेड का मतलब जीरोस। तो हमें डी टी जेड भी काउंट करने हैं। फिर उसके बाद आता है आपका आई बी जेड यानी इन बिटवीन जीरोस, ये भी हमें काउंट करने हैं। जब ये काउंट करेंगे, तीनों को ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा आपका significant figures. अब NZ, IBZ, DTZ इनको कैसे पता लगाना है उसको हम देखते हैं। देखिए NZ, NZ का मतलब है नॉन जीरो डिजिट। तो इस नंबर में कितने डिजिट हैं जो जीरो नहीं है, तो सीधी सी बात है उसको बच्चा भी बता देगा कितने हैं, तीन है एग्जैक्टली। तो एक दो तीन, तो इसमें नॉन जीरो कितने हुए, तीन। अगला एग्जाम्पल लेते हैं, इसमें नॉन जीरो कितने हैं, एक दो तीन और ये चार। तो नॉन जीरो कितने हुए हमारे, चार हुए। इसके बाद कुछ और कर लेते हैं। आप बताएंगे, आप ही मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए और मुझे जवाब दीजिए कि कितने होंगे। हाँ जी, फटाफट कीजिए, एक दो तीन चार, तो नॉन जीरो हमारे हो गए चार। ऐसे ही यहां पर एक दो तीन चार पांच, नॉन जीरो कितने हो गए हमारे, पांच। सेम ये नंबर बहुत बड़ा दिख रहा है बट इसमें भी नॉन जीरो एक दो तीन चार पांच, तो नॉन जीरो हो गए पांच। तो इस तरह से आपने नॉन जीरो निकालना सीखा। ये आगे प्रैक्टिस के लिए है। अब इसमें आप नई चीज देख रहे हैं कि यहाँ पर डेसिमल लगा दिया है, पर डेसिमल हो या ना हो हमें उस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो जरा आप बताएंगे जरा कि कितना है इसमें नॉन जीरो दोनों में। राइट, आप करेक्ट हैं, इसमें है एक दो तीन चार और पांच, तो आपका आंसर सही है, इसमें नॉन जीरो फाइव है। इस वाले में नॉन जीरो कितना है, एक दो तीन, तो यहां पर नॉन जीरो है आपका तीन। तो इस तरह से आपने नॉन जीरो निकालना सीखा। अब हम बात करते हैं टी जेड ट्रेलिंग जीरो और नॉन ट्रेलिंग जीरोस की।
देखिए ट्रेलिंग जीरो का मतलब होता है लास्ट वाली जीरो। देखिए ये दो जो जीरो हैं ये बीच वाली जीरो हैं, ये दो जीरो हैं ये लास्ट वाली जीरो हैं। यहां पर भी देखेंगे ये दो जीरो बीच में है और ये दो लास्ट में है, तो लास्ट में जो जीरो आती है उनको ट्रेलिंग जीरो बोलते हैं। पर अब ये कंफ्यूजन कहें या क्या कहें, देखिए ये बीच वाली जीरो है इन बिटवीन जीरो, ये भी इन बिटवीन जीरो है, डेसिमल के बाद से मतलब नहीं है। लास्ट में यहां पर कितनी जीरो है, एक जीरो है, तो यहां पर ट्रेलिंग जीरो सिर्फ एक है। अगर मैं एक और बना देता हूं तो ट्रेलिंग जीरो दो, एक और बना देता हूं तो ट्रेलिंग जीरो तीन, एक और बना देता हूं तो ट्रेलिंग जीरो चार। तो यानी लास्ट में जो जीरोस आती हैं continuous without any non zero, वो आपकी ट्रेलिंग जीरो कहलाती हैं। तो इसमें ट्रेलिंग जीरो है दो, इसमें ट्रेलिंग जीरोस हैं दो, इसमें ट्रेलिंग जीरोस हैं एक दो तीन चार। बट हमारा cheat code तो है T T Z, sorry D T Z, decimal trailing zero. तो क्या इसमें डेसिमल है? नहीं है, तो डी टी जेड हमारा हुआ जीरो। क्या डेसिमल है? हाँ है। डेसिमल में ट्रेलिंग जीरो कितनी है? दो, तो यहां पर डी टी जेड जो होगा वो होगा दो। क्या ये नंबर डेसिमल है? हाँ है। और आखिर में कोई जीरोस हैं? हाँ है, एक दो तीन चार, तो हमारी डी टी जेड है चार। तो हमें ट्रेलिंग जीरो से कोई वास्ता नहीं है, ये सिर्फ आपको ट्रेलिंग का मतलब बताने के लिए लिखा गया था, इंट्रोड्यूस किया गया था, सिखाया गया था। तो आई होप अब आप सीख गए होंगे। देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन। क्या इसमें कोई टी डी जेड है? बताइए टी डी जेड है कि नहीं है? कोई भी आखिर में जीरो नहीं है, तो इसका मतलब है टी डी जेड जीरो है। अच्छा, ये डेसिमल नंबर है, पर क्या इसमें कोई टी डी जेड है? टी डी जेड आखिर में कोई जीरो नहीं है, तो इसलिए टी डी जेड जीरो है। अब देखते हैं इसको, तो क्या इसमें डेसिमल है? नहीं है, तो ये जीरोस काउंट नहीं होंगी क्योंकि हम लोग सिर्फ trailing D T Z, sorry decimal trailing zero, decimal trailing zero, तो इसमें डेसिमल नहीं है तो ये हम काउंट नहीं करेंगे। इस वाले क्वेश्चन में, इस वाले नंबर में देखेंगे तो क्या इसमें डेसिमल है? हाँ है। तो डेसिमल ट्रेलिंग जीरोस इसमें कितनी है? एक और दो, तो ये आपकी दो हो गई, जबकि यहाँ पर डेसिमल नहीं है तो डेसिमल ट्रेलिंग जीरोस जीरो हो गए।
तो अब आते हैं आई बी जेड पर, यानी इन बिटवीन जीरो। तो देखिए ये नंबर तो इसमें तो बीच में कोई जीरो है ही नहीं, तो आई बी जेड कितना हुआ? आई बी जेड का मतलब है जीरो। इसमें दो नंबर्स के बीच में जीरो आ रही है, तो ये आपका हो गया आई बी जेड कितना? एक। यहां पर भी आई बी जेड बताइए कितना हुआ मेरे आंसर लिखने से पहले? एक, करेक्ट। यहां पर कितने जीरोस हैं इन बिटवीन? तो इन बिटवीन है आई बी जेड है आपका टू, एग्जैक्टली। आप यहां पर देखिए नंबर बढ़ गया आपका, यहां पर इन बिटवीन जीरोस कितने हैं? ये दोनों तो बीच में हैं इन दोनों के, तो ये आई बी जेड हुए। बट क्या ये आई बी जेड है या ट्रेलिंग है? तो आप कहेंगे कि ये ट्रेलिंग है, तो सिर्फ आई बी जेड ये हुए, ये हुए ट्रेलिंग जीरोस, तो इसको हम काउंट नहीं करेंगे, आई बी जेड को ही काउंट करेंगे। तो ये हमारा हो गया टू। तो देखिए इन बिटवीन जीरोस भी आपने फाइंड आउट करना सीख लिया। अब इस फॉर्मूले में NZ NON ZERO की वैल्यू, DTZ की वैल्यू और IBZ की वैल्यू रखनी है और आपको significant figures मिल जाएंगे। देखते हैं सारे कॉन्सेप्ट, सारे शॉर्ट फॉर्म को यहाँ पर यूज करके। तो देखिए इसमें significant figures NZ कितने हैं? Two. Trailing zeros, decimal trailing zeros, क्या डेसिमल है? नहीं है, तो जीरो। फिर क्या इसमें इन बिटवीन जीरो है? IBZ जीरो। तो significant figures is equal to two plus zero plus zero, that is two. इस क्वेश्चन को देखेंगे तो इसमें कितने हैं नॉन जीरो? एक, दो, तीन, चार। TTZ है क्या इसमें? डेसिमल नहीं है तो जीरो। क्या इन बिटवीन जीरो है? है। IBZ equal to zero. So हमारा यहां पर significant figures हो गया तीनों का सम, यानी four plus zero plus zero. Okay, मैं यहां पर लिख लेता हूं significant figures equal to four plus zero plus zero, यानी फोर। आप ले लेते हैं डेसिमल, तो डेसिमल में आ गया यहां फिर से सॉल्व करेंगे। एन जेड कितना है, तो देखिए एक दो तीन चार, in between zeros, sorry D T Z trailing zero यहाँ पर कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो trailing zero D decimal trailing zero zero. उसके बाद आपका इन बिटवीन जीरो कितना है, एक है, एक, तो आपका significant figure हो गया four plus zero plus one that is five, right. अब हम बात कर लेते हैं, मैं थोड़ा सा इनको हटा देता हूं। अब हम बात करते हैं इसकी, इस वाले क्वेश्चन को हम यहाँ पर देखते हैं। इसमें नॉन जीरो कितने हैं बताइए, एक दो तीन और चार पाँच, तो टोटल पाँच। डेसिमल ट्रेलिंग जीरो कितने हैं, डेसिमल है ही नहीं तो जीरो। इन बिटवीन जीरो कितने हैं, आई बी जेड वो है जीरो, नहीं टू है तो टू। तो significant figures कितने हो गए, five plus zero plus two that is seven. इस क्वेश्चन को करते हैं। एन जेड कितने, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गए। इन बिटवीन जीरो कितना, सॉरी डी टी जेड ले लेते हैं पहले, D T Z decimal trailing zero कितना, डेसिमल ही नहीं है तो डी टी जेड तो होगा क्या। अब लेते हैं आई बी जेड, आई बी जेड का मतलब कितना, बिटवीन जीरो एक दो, तो कितना हो गया significant figures आपका फाइव प्लस जीरो प्लस, अच्छा यहाँ लिखा नहीं है, गायब हो गया है टू, ओके आई बी जेड यहाँ पर मैं लिख देता हूँ two two, so significant figures हो गए आपके सेवन। अब इस वाले को देख लेते हैं, सेम नंबर पर डेसिमल आ गया है, तो अब आप देखेंगे इसमें नौ जीरो कितने, एक दो तीन चार पाँच, सेम पाँच। इन बिटवीन जीरो कितने, same, sorry D T Z लेते हैं पहले हम लोग, डेसिमल ट्रेलिंग जीरो, तो देखिए डेसिमल है और उसके बाद ये ट्रेलिंग जीरोस हैं, तो ये हो गए आपके दो, और इन बिटवीन जीरो आपके वो भी हो गए दो, तो आपका significant figures हो गया five plus two plus two that is nine. Similarly इन दोनों के आंसर आप कर कर बताइए क्या होंगे।
हाँ, तो सबसे पहले निकालेंगे एन जेड, फिर निकालेंगे आप डी टी जेड और फिर निकालेंगे आप आई बी जेड। तो नॉन जीरो कितने? एक दो तीन चार पाँच छः। आपका भी छः आ रहा है तो आप सही हैं। डी टी जेड आखिर में एक ही जीरो है, एक, और इन बिटवीन कितने हैं? आई बी जेड दो। तो significant figures हो गए आपके six plus one plus two, that is. इस वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो इसमें नॉन जीरो कितने हुए? एक दो तीन चार पाँच छः, छः। डी टी जेड कितने हुए? डेसिमल के बाद नंबर है पर जीरो नहीं है, तो डी टी जेड कितना हुआ? जीरो। इन बिटवीन कितने हैं? देखिए ये बिटवीन है, ये भी बिटवीन है, दो नंबर्स के बीच में है, डेसिमल हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इन बिटवीन कितने हो गए? I between zero, in between zero हो गए आपके फोर, टू प्लस टू। अब आप देखिए significant figures आपके हो गए six plus zero plus four that is ten. तो इस तरह से आपने सारे क्वेश्चंस के significant figures निकालना सीख लिया। तो अब देख लेते हैं एनसीईआरटी के क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन में आप देख रहे हैं इसमें हमें काउंट करनी है, तो इसमें एनजेड हो गए हमारे कितने? एक। इन बिटवीन जीरोस है क्या? देखिए ये यहाँ तो है पर यहाँ पर कोई नंबर नहीं है, तो ये दोनों जो जीरो है इन बिटवीन जीरो नहीं कहलाएंगे, तो आई बी जेड हमारे हो गए जीरो। अच्छा, ट्रेलिंग जीरोस है नहीं है क्योंकि सेवन है, तो डेसिमल ट्रेलिंग जीरो भी जो होगा वो जीरो हो गया। तो तीनों का सम कितना हुआ हमारा? One plus zero plus zero that is one. तो significant figures हुआ हमारा सिर्फ वन। अब बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। नॉन जीरो कितना? एक दो तीन, डेसिमल ट्रेलिंग जीरो, एक भी जीरो ट्रेलिंग में नहीं है तो जीरो। उसके बाद इन बिटवीन जीरो, तो इसमें कोई भी इन बिटवीन जीरो नहीं है, तो I B Z equal to zero. तो हमारे significant figures हो गए तीनों का sum three plus zero plus zero that is three. Next है ये वाला नंबर। तो सबसे पहले NZ NON ZERO कितने हुए? एक, दो, तीन, नॉन ज़ीरो हो गए तीन। डेसिमल trailing zero कितने हुए? डेसिमल के बाद ट्रेलिंग में एक ही ज़ीरो है, तो ये हो गया एक। अब क्या ये ज़ीरो किसी भी चीज़ को क्वालिफाई करता है? तो ज़ीरो नहीं क्वालिफाई करता क्योंकि ये इन बिटवीन नहीं है। यहाँ ये नंबर है पर यहाँ कोई नंबर नहीं है, तो इन बिटवीन नहीं है, trailing zero, decimal trailing zero भी नहीं है। तो I B Z equal to zero. तो टोटल कितना हो गया? Three plus one plus zero that is four. तो significant figures हो गए फोर। ऐसे ही इसमें देखेंगे तो नॉन ज़ीरो कितने हो गए? One two three, trailing zero हो गया, डेसिमल trailing zero वो हो गया हमारा वन, और इन बिटवीन ज़ीरो इसमें भी हमें कोई नज़र नहीं आ रहा है, कोई भी इन बिटवीन ज़ीरो नहीं है, तो ज़ीरो। तो इसमें भी significant figures हो गए हमारे three plus one plus zero that is four. अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, नॉन ज़ीरो कितना हुआ? वन टू थ्री, तो ये हो गया हमारे three, in between zero, sorry decimal, decimal trailing zero कितने हुए हमारे? कोई भी ज़ीरो ट्रेलिंग में नहीं है, डेसिमल हो या non decimal, zero. In between zero है हमारा एक, I B Z in between zero है एक, तो हमारा significant figures हो गया हमारा three plus zero plus one that is four.
Okay, अब आते हैं हम लोग लास्ट क्वेश्चन पर जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। NZ इसमें है नॉन ज़ीरो, आप देखेंगे वन टू थ्री, तो नॉन ज़ीरो हो गए थ्री। उसके बाद हम देखते हैं डेसिमल trailing zero, तो देखिए इसमें कोई भी trailing zero नहीं है, तो डेसिमल का भी कोई नाम निशान नहीं है, ज़ीरो, इसलिए ये ज़ीरो हो गया। अब आप अब बात करते हैं आई बी जेड यानी इन बिटवीन जीरोस की। तो देखिए ये है इन बिटवीन ज़ीरो, तो ये हो गया वन। अब सवाल पूछेंगे कि ये इन ज़ीरो का क्या, देखिए ये इन बिटवीन है बट ये इन बिटवीन नहीं है, तो ये तीनों जो है ना तो डेसिमल trailing zero को क्वालिफाई कर रही हैं चारों, और ना ही ये इन बिटवीन को क्वालिफाई कर रही हैं, तो इसलिए significant figures हो गए हमारे।
Three plus zero plus one that is four. अब आते हैं हमारे क्वेश्चन पर जो हमने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था।
तो सॉल्व करते हैं। देखिए सबसे पहले एन जेड नॉन जीरो कितना, एक दो तीन चार पाँच, आसान था। अब बात करते हैं trailing decimal, decimal trailing zero की। तो देखिए डेसिमल दिखा और ये जीरोस भी दिखे दो, ठीक है। अब बात करते हैं इन बिटवीन जीरो की। तो देखिए ये इन बिटवीन जीरो तो बहुत क्लियर है कि ये दो नंबर्स के बीच में है, तो इन दो को तो मैं लिख लेता हूं, बट क्या है इनका। देखिए ये significant figures है, फाइव नंबर है, ये जीरो है, बट क्या ये significant figure है? ये जीरो, ये जीरो, ये दोनों significant figures हैं, ये भी significant figures हैं। तो जो जीरो significant figures के बीच में आती है वो जीरो काउंट होती हैं। तो ये है इस क्वेश्चन का असली सवाल या असली पॉइंट। तो इस जीरो को देखकर ज्यादातर बच्चे इन जीरोस को काउंट नहीं करते हैं, बट ये significant figures हैं और ये भी significant figures हैं, तो दो significant figures के बीच की भी जीरोस जो होती हैं वो काउंट होती हैं, इसलिए हमारा आई बी जेड जो होगा चार होगा। तो इसलिए आपका significant figures आ गए आपके five plus two plus four, that is seven four eleven. तो आपके significant figures हुए इलेवन। तो ये है आपके इस क्वेश्चन का जवाब। आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा। आई बी जेड का मतलब है significant figures के बीच की जीरो, इन बिटवीन, ठीक है। तो ये significant figure है, इसलिए इनके बीच का काउंट होगा। आखिर तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। physics ki watt यूट्यूब चैनल पर फिर से मैं आपका kdsir मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्टे फिट, स्टे हेल्दी।